नमस्कार दोस्तों मैं भाशा और आप देख रहें न्यूस क्लिक पर ग्राउंड रिपोर्ट करनाटक बैंगलोर से एक बहुत बड़ा सवाल जो करनाटक की जनता शायद प्रधान मंत्री नरेन मोदी जी से पूछना चाहती है और वह तभी पूछ पाएगी जब वह मन की बा करनाटक में तो नहीं भूल कि करनाटक में की सरकार चल रही थी अभी तक आफ ही की लोग है जिनका शाशन यहां चल रहा है और उन लोगों के शाशन में कि चर स्काशन अप aba नाटक ने जो देखे हैं उस समाज के लोगों ने आत्मत्याई की हैं जो अभी तक किसान और मजदूर के केटेगरी में नहीं आते हैं, यानि फेकेदार, बिजनेसमेन और हम सब जानते हैं कि ये सारे लोग शिकार बने हैं भाश्पा के करेक्शनल की. इसी के साथ साथ एक और एहन सवाल जो करनाटक की धर्ती पर उठ रहा है बार बार, कि आप जब करनाटक की विकास की बात करते हैं, तो क्या आप सिर्फ कुछ उद्योगपतियों की बात करते हैं, सिर्फ आप नंदनी के उपर अमूर को बैठाने की बात करते हैं, क्या आप जनता की अपनी एक पूरी की पूरी जीने की पधिती है, जिसे आप सिर्फ और सिर्फ नफरती एजंडे में तब्दील करना चाहते हैं, आप भूल जाते हैं बस्वन्ना को, आप भूल जाते हैं उस करनाटक की साजी विरासत को, जिसने यहां पर मिल जुलकर लंबी परंपरा पैदा की, साथ रहने की, साथ मिर्टे करने की और साथ गाना गाने की इसी के साथ साथ मोदी जी एक बात और आपके विश्वसनिये, देश के घृहमन जी उनके खिलाफ कॉंग्रेस ने दर्वासा खट खट आया कि वह जो लगातार नफरती भाशन दे रहे हैं, लगातार जो करनाटक के मद्दाताओं को धंकाने की कोशिश कर रहे हैं, यह जायज नहीं है हम सब जानते हैं कि चुनाव आयोग खामोश है, खामोश रहेगा, क्योंकि आपने जो पूरा का पूरा मेकेनिजम विक्सित किया है, लोगतंत को दबाने का, उसमें चुनाव आयोग से अब किसी को उम्मीद नहीं है लेकिन कब से कम पॉर्णग्रेस ने एक पहलकदमी की और कहा, कि जिस तरह से नफरती एजंडा चलाया जा रहा है, जिस तरह से आपके कहने पर, जी हां, ध्यान दीजीए, आपके कहने पर ही भाशपा का एक नेता, जिसे आपने पहले दरकिनार किया था, वह वापस आता है और पब्लिकली ऐलान करता है कि भाजपा को एक भी मुसल्मान का वोट नहीं चलिए मुदी जी आप इस देश के प्रधान मंत्री हैं और जब आपको प्रधान मंत्री बनाया देश की जन्ता ने तब उस समय क्या सत्ता में बैठ कर आपने एक घोशना की थी कि आप देश के नागरिकों को अलग-अलग धंग से बाटते हैं और अगर नहीं की और अगर आप बीच-बीच में मुसल्मान नेताओं से भी मिलते हैं तब क्या आप दूसरे देश के लोगों से मिलते हैं सवाल बहुत सीधा है कि करनाटक की धर्टी को आप इस तरह की नफरती ब्रिगेट के हवाले क्यों सौपना चाहते हैं